जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, आप सभी का आपके YouTube channel math class for exam में स्वागत करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही शानदार विथ लाजवाब विथ सेलेक्टेड क्वेश्चन लेके आए हैं दोस्तों, उम्मीद है आप लोग को पसंद आएगा। तो दोस्तों अभी तक हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बने रहें। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन पर। तो क्वेश्चन नंबर वन दोस्तों, एक आदमी अपने आमदनी का दो बटा पाँच हिस्सा खर्च करता है और उसके पास नब्बे रुपये बचता है। शुरुआत में उसके पास कितने रुपए थे ये निकालना दोस्तों, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन का सॉल्यूशन दोस्तों, तो क्या दिया हुआ है ना, आय पहले होता है, फिर हम लोग खर्च करते हैं, फिर बचत होता है दोस्तों, ठीक है। तो पहले मान लेते हैं आय जो है एक सौ रुपया कमाए, ठीक है, और दो बटा पाँच हिस्सा जो है खर्च कर देते हैं दोस्तों। तो एक सौ का दो बटा पाँच, तो अगर हम एक सौ का दो बटा पाँच यानी पाँच दूना दस, ये बीस हो जाएगा, तो बीस दूनी चालीस, तो चालीस रुपये दोस्तों खर्च हो गया, तो बचत। तो दोस्तों एक सौ क्या होता है ना आय, उसमें से खर्च हो गया चालीस, तो बचत कितना होगा दोस्तों ना साठ रुपया जो है वह बचत होगा, ठीक है। तो इसमें दिया हुआ दोस्तों कि उसके पास नब्बे रुपए बचता है, यानी इतना इजकल टू दिया हुआ दोस्तों ना नब्बे रुपये, साठ इजकल टू नब्बे रुपया दिया हुआ दोस्तों। तो पूछा गया है कि उसका आय कितना है, तो इतना इजकल टू वाट, तो मान लेते हैं एक्स। अब इसको इसके साथ, इसको इसके साथ मल्टीपल करना है, तो एक्स मल्टीपल सिक्सटी, तो x multiple sixty equal to hundred multiple ninety, इसको इसके साथ मल्टीपल करना है, तो ये जीरो इसके साथ कट जाएगा, तीन से काट सकते हैं, तीन दूना छः, तीन तिया नौ, ये काट सकते हैं दोस्तों ना पचास बार में, तो एक्स इजकल टू क्या हो जाएगा ना पचास गुना तीन, तो कितना हो गया दोस्तों ना डेढ़ सौ। तो उसके पास कितने रुपये था दोस्तों, तो डेढ़ सौ रुपया था, ठीक है। और इसका ऑप्शन नंबर होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर जो होगा वह दो होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं इजी से और आसानी से। ये क्वेश्चन नंबर दो में ये दिया हुआ है दोस्तों ना, एबीसी के उत्तीर्ण छात्रों की जानकारी देता है। वर्ष 2016 में संस्थान एबीसी में कितने छात्र उत्तीर्ण हुए थे, तो 2016 में देख सकते हैं कि 50 परसेंट जो है छात्र उत्तीर्ण हुए थे, तो इसका यह आंसर होगा, ठीक है। इनको आप देख के बताना है इसका आंसर क्या होगा, ठीक है ना। 2016, तो 2016 का ग्राफ जो दोस्तों ना 50 पर जाके रुका है, तो 50 परसेंट लड़का जो है वह उत्तीर्ण हुआ है और इसका ऑप्शन नंबर होगा, ऑप्शन नंबर होगा जो दो, ठीक है। नंबर तीन दोस्तों, 16.5 प्रतिशत लाभ लाभ समेत एक वस्तु का बिक्री मूल्य चार सौ छियासठ रुपये था। यदि वस्तु को तीन सौ तीस रुपये में बेच गया आ, बेचा गया हो होता तो उसे कितना प्रतिशत जो है हानि होती है ये निकालना दोस्तों, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन का सॉल्यूशन तो इस तरह रहता है दोस्तों। तो कॉस्ट प्राइस सेल प्राइस लिखा जाना लिखना है, ठीक है। तो मान लेते हैं कॉस्ट प्राइस 100, ठीक है, और लिखा हुआ है कि 16 परसेंट लाभ होता है, 16.5 परसेंट, तो 100 में सोलह एक सौ सोलह पॉइंट पाँच में बेचा जाता है, ठीक है। और लिखा गया है कि 16.5 प्रतिशत लाभ समेत एक वस्तु को बिक्री मूल्य चार सौ छियासठ है, यानी इतना is equal to दोस्तों ना चार सौ छियासठ दिया हुआ है, ठीक है। तो इतना यानी कॉस्ट प्राइस is equal to अभी निकालना है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं क्या होता है। तो इसको इसके साथ मल्टीपल करना है, तो x मल्टीपल एक सौ सोलह पॉइंट पाँच is equal to एक सौ गुना चार सौ छियासठ। इस पॉइंट को हटाएंगे दस हो जाएगा। अब पाँच से काट सकते हैं, पाँच दूनी दस, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, फिर पाँच से काट सकते हैं, पाँच दूना दस, ठीक है। अब इसको काट सकते हैं दोस्तों ना दो बार में, तो x equal to क्या हो जाएगा, यहाँ दस इसके साथ मल्टीपल होगा, दस गुना बीस गुना दो, तो दो दूना चार हो जाएगा और यहाँ एक और एक दो जीरो हो जाएगा। तो कॉस्ट प्राइस अभी हो गया दोस्तों ना चार सौ रुपया, ठीक है। अब आगे क्या लिखा हुआ है दोस्तों कि यदि वस्तु को रुपये में बेचा जाता है, यानी अब बोल रहा है कि सेल प्राइस, यानी सेल प्राइस जो है तीन सौ तीस रुपया में बेचा जाता है, चार सौ खरीदा गया दोस्तों और बेचने के लिए बोला जा रहा है तीन सौ सत्तीस रुपया में, तो लाभ होगा कि हानि होगा? तो ज्यादा में खरीद रहे हैं कम में बेच रहे हैं तो क्या होगा ना, हानि होगा दोस्तों, ठीक है। तो हानि का फॉर्मूला क्या होता है ना, सीपी माइनस एसपी। तो सीपी का कितना दोस्तों ना 400 और 330 में बेच रहे हैं तो 70 रुपया रुपया का जो है वह हानि हो रहा है। लेकिन पूछा जा रहा है दोस्तों कि कितना प्रतिशत हानि होती है। हानि प्रतिशत का फॉर्मूला होता है दोस्तों ना, हानि प्रतिशत का फॉर्मूला होता है हानि बटा, तो हानि कितना है ना 70 बटा कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस कितना दोस्तों ना 400 है गुना 100 होगा, ये दो जीरो इसके साथ कट जाएगा, इससे इससे काटेंगे कितना जाएगा नहीं दो बार जाएगा और ये पैंतीस बार में जाएगा, तो देंगे तो 17.5 परसेंट का जो है वह हानि हो रहा है। और इसका ऑप्शन नंबर होगा, ऑप्शन नंबर जो होगा वह, तो इसका ऑप्शन नंबर चार होगा और आप इस तरह से निकाल सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चार दोस्तों, यदि root three equal to one point seven three two है तो वन बटा रूट थ्री अनुमानित मान क्या होगा यह निकालना दोस्तों, ठीक है। तो निकालना है क्वेश्चन नंबर चार का वन बाय रूट थ्री का अनुमानित मान क्या होगा, तो इसको हर का परिमेयकरण करना है, तो root three by root three हो जाएगा और रूट थ्री को वन से मल्टीपल करेंगे तो रूट थ्री होगा by root three root three कितना हो जाएगा ना थ्री हो जाएगा। और रूट थ्री का मान दिया हुआ दोस्तों नौ one point seven थ्री टू दिया हुआ है बाय थ्री हो जाएगा, भागा देंगे तो कितना हो जाएगा ना, zero point five seven seven हो जाएगा। और इसका ऑप्शन नंबर होगा दोस्तों ना, ऑप्शन नंबर जो होगा वह एक होगा, ठीक है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर पाँच, दो संख्या ये तीन अनुपात पाँच अनुपात में है, यदि प्रत्येक में दस जोड़ जोड़ा जाए तो यह अनुपात बदलकर पाँच अनुपात सात हो जाएगा, वह संख्या कौन सी है ये निकालना दोस्तों, ठीक है। तो पहला संख्या मान लेते हैं और ये दूसरा संख्या, ठीक है, और रेशियो में दिया हुआ है तीन अनुपात पांच में दिया हुआ है, ठीक है। और बोला जा रहा है कि प्रत्येक में दस जोड़ दिया जाए, तो इसको बनाने का बहुत सा तरीका है दोस्तों, ठीक है। तो क्या करना है ना, प्रत्येक में दस अगर जोड़ते हैं तो कितना हो जाता है ना, पांच रेशियो सात हो जाता है, ठीक है। तो ऐसा करना है कि दस जोड़ना है सब में, तो यहाँ दस लिखेंगे, यहाँ भी दस लिखेंगे, इसको इसके साथ और इसको इसके साथ मल्टीपल करके यहाँ लिखना है दोस्तों, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ना, पचास पच्चीस लिखेंगे और सात या इक्कीस, यहाँ इक्कीस घटाएंगे कितना आ जाएगा ना, चार आ जाएगा। अब इससे इसको इससे इसको मल्टीपल करके यहाँ लिखना दोस्तों, तो दस सत्ते सत्तर हो जाएगा और दस पच्चीस पचास हो जाएगा, पचास घटाना दोस्तों कितना होगा ना, बीस, ठीक है। तो रेशियो निकालना है तो इसका आया बीस और इससे चार से डिवाइड देना है दोस्तों, कितना हो गया ना, पाँच, ठीक है, ये आ गया। अब पूछा जा रहा है दोस्तों कि वह संख्या कौन सी थी, तो पहला संख्या माना दोस्तों तीन, तो तीन को पाँच से गुना करेंगे तो पंद्रह हो गया। और दूसरा वाला दोस्तों है पाँच, तो पाँच यहाँ पाँच है, यही पाँच से यहाँ गुना होगा, ठीक है। ये पाँच जो है यहाँ से गुना होगा यहाँ लिखेंगे, और ये पाँच इस पाँच से गुना होगा दोस्तों कितना हो जाएगा ना, पच्चीस। तो एक संख्या पंद्रह होगा, दूसरा संख्या पच्चीस होगा, यही इसका आंसर होगा, ठीक है। और ऑप्शन नंबर जो होगा दोस्तों ना एक होगा, ठीक है। तो दोस्तों आज का सेशन यही खत्म हुआ। तो दोस्तों क्लास कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा दोस्तों। तो दोस्तों अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बने और बने रहें। तो दोस्तों आज के इतना ही, जय हिंद, जय भारत।